चलिए अब हम हमारे next chapter पर आते हैं, chapter number 20, use of when, when का हम ये कब use करते हैं, when मतलब की कब, जब भे हमें किसी sentence में, किसी situation में, जानना हो कि कोई चीज कब हुई है, किस time पर हुई है, तब हम when word को use करते हैं, चलिए इसको आप अच्छे से समझ पाएंगे, sentences की मदद से, when do you wake up, तुम कब उठते हो, I wake up at 6 o'clock, मैं 6 बजे उठता हूँ या उठती हूँ, next देखिए, when do you go to school, तुम स्कूल कब जाते हो, I go to school at 8 o'clock, तो मैं 8 बजे स्कूल जाता हूँ या जाती हूँ, इस तरीके से आप इसे लिखेंगे, next देखिए, when do you come from school, आप स्कूल से कब आत है, I come from school at 1 o'clock, मैं स्कूल से एक बजे आ जाता हूँ, तो when, ये चीज बार-बार पूची जा रही है, यानि कि तुम स्कूल से कब आते हो, तुम सुभा कब उठते हो, तुम स्कूल कब जाते हो, तो ये कब जो word है, यानि कि when, ये हमारा question है, और इसी के बारे में हम इस चा खेलते हो, I play in the evening, मैं शाम को खेलता हूँ, या खेलती हूँ, ऐसी ही एक और देखिए, when do you go to bed, आप बेड पर कब जाते हैं सोने के लिए, I go to bed at 9 o'clock, मैं 9 बजे रात को सो जाता हूँ, या सो जाती हूँ, तो when जो word है, यानि कि कब, वो यूस कर रहे हैं आप जब आपको किसी चीज का, किसी event का time जानना हो कि कोई चीज कब हुई है, so I hope आपको when का use समझ में आया होगा, अब देखिए work to do, पहला देखिए, answer the following questions, पहला question क्या है, when do you go to your school, आप school कब जाते हैं, इस चीज को आप अपने आप answer करेंगे, कि आपका जो भी timing है, school का आप उसे अपने आप लिखेंगे, second देखिए, when do you wake up, आप उठते कब हैं, जिस भी time आप उठते हैं, वो time आप यहां लिखेंगे, next देखिए, when do you play, आप खेलते कब हैं, तो जिस भी time पर आप खेलते हैं, वो चीज आप यहां पर लिखेंगे, next is, when do you take lunch, आप lunch कब करते हैं, तो जिस भी time आप लंच करते हैं, वो चीज़ आप यहां mention करेंगे, next question देखिए, match these sentences, अब आपको यहां पर इन sentences को match करना है, जैसे कि, पहला क्या है, I wake up, तो आप कब उठते हैं, आप लिखेंगे, I wake up at 6 o'clock, जो third option है, आप A और third को match करेंगे, next देखिए, I come from school, आप school से कब आते हैं, at 1 o'clock, तो यहां पर आप option, option fourth से B को match करेंगे, अब देखिए, C क्या बोलता है, I go to school, आप कितने बज़े स्कूल जाते हैं, at 8 o'clock, तो आप option second से option C को match करेंगे, D देखिए, I play, तो I play में आप option number one, in the evening से उसे match करेंगे, तो इस तरीके से आपने इने match किया, So I hope आपको when का मतलब समझ में आया होगा, कि कोई भी event जब हो रहा है, take place कर रहा है, तो वो किस time पर हो रहा है, उस answer का question होता है when, So I hope आपको यह chapter clear होगा